मान लेते हैं कि मेरे पास एक राइट एंगल्ड triangle है, कुछ ऐसा एक राइट एंगल triangle है मेरे पास। अब इस राइट एंगल triangle में मुझे ये वाला एंगल दे दिया गया है कि ये 90 डिग्री है। तो जाहिर सी बात है कि अगर ये वाला एंगल 90 डिग्री है तो इसके ऑपोजिट वाला साइड हमारा hypotenuse हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा मेरा hypotenuse, hypotenuse. अब मुझे इसके अलावा बोल दिया गया है कि ये वाली जो साइड है, मान लेते हैं ये वाली साइड है कुछ 40 सेंटीमीटर्स के बराबर, 40 सेंटीमीटर्स के बराबर ये है, और जो इसका hypotenuse है वो 41 सेंटीमीटर्स दिया हुआ है। 41 सेंटीमीटर्स इस hypotenuse की लेंथ दे दी गई है। अब हमसे पूछा गया है कि ये वाले छोटे वाले साइड का लेंथ कितना होगा, ये हमें पता करना है। अब आपके मन में शायद ये आ गया होगा कि ये मैं कैसे बोल रहा हूँ कि ये साइड जो है छोटी साइड होगी, ये शॉर्टर साइड होगी, हो सकता है इसकी लेंथ hypotenuse से बड़ी हो। तो अभी के लिए हम ऐसा सोच सकते हैं कि जो एक राइट एंगल triangle होता है उसमें जो 90 डिग्री के ऑपोजिट जो साइड होती है, जिसको हम लोग hypotenuse कहते हैं, वो उसकी लेंथ हमेशा सबसे ज़्यादा होती है बाकी दोनों साइड्स के कंपैरिजन में, और ये आप देख भी सकते हैं यहाँ पे। अब ये एक राइट एंगल triangle है, हमें दो साइड्स दिए हुए हैं और हमें तीसरा साइड पता करना है। तो यहाँ पे हम आराम से Pythagoras theorem लगा सकते हैं। Pythagoras, Pythagoras theorem हम लगा सकते हैं। अब Pythagoras theorem हमें क्या बोलता है कि एक राइट एंगल triangle में दो छोटे वाले साइड्स के स्क्वायर का सम, यानी कि इस वाले साइड का स्क्वायर और इस वाले साइड के स्क्वायर का जो सम होगा वो इस hypotenuse के लेंथ के स्क्वायर के बराबर होगा। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं एक राइट एंगल triangle ले लूँ, कुछ ऐसा छोटा सा triangle, ये 90 डिग्री है, मान लीजिए ये ए है, ये बी है, ये सी है, तो A square plus B square, ये वाली छोटी साइड का स्क्वायर प्लस ये वाली छोटी साइड का स्क्वायर, इनका सम हो जाएगा hypotenuse के स्क्वायर के बराबर। अब हम सेम चीज़ को इस triangle में अप्लाई करते हैं। तो ये है एक छोटा वाला साइड, तो ये हो जाएगा 40 का स्क्वायर। ये है दूसरा छोटा वाला साइड, चलिए इसकी वैल्यू हम कुछ x मान लेते हैं जो कि हमें पता करनी है, प्लस x का स्क्वायर। अब इनका जो सम होगा वो hypotenuse के स्क्वायर के बराबर होगा, यानी कि ये 41 स्क्वायर होगा। अब चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो 40 का स्क्वायर क्या होता है, तो 40 का स्क्वायर का मतलब हुआ 40 टाइम्स 40, फोर फोर ज़ा होता है 16, और मैं इसके बाद दो और जीरोज ऐड कर दूंगा तो ये हो जाएगा 1600। तो 40 का स्क्वायर हो जाएगा 1600 प्लस x का स्क्वायर, ये है हमारा 41 के स्क्वायर के बराबर। 41 का स्क्वायर हम कैलकुलेट करते हैं तो 41 टाइम्स 41 क्या होता है, तो वन वन ज़ा वन, वन फोर ज़ा फोर, यहाँ पे एक ज़ीरो डाल देते हैं, फिर फोर वन ज़ा फोर और फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। अब फाइनली हम इसको ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा वन, फोर और फोर एट, सिक्स और one, one thousand six hundred and eighty one.
तो यहाँ पे आ जाएगा 1681। अब हम दोनों साइड 1600 सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, माइनस 1600। ये और ये कैंसिल आउट हो गए, तो मेरे पास सिर्फ इधर एक्स स्क्वायर बच गया इक्वल टू 1681 माइनस 1600 मुझे दे देगा 81। अब मैं दोनों साइड प्रिंसिपल स्क्वायर रूट ले लेता हूँ, तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड स्क्वायर रूट ले लिया, तो मुझे मिल जाएगा यहाँ से x की वैल्यू, x की वैल्यू पॉजिटिव 9 आ जाएगी यहाँ से। हम नेगेटिव 9 नहीं लेंगे क्योंकि डिस्टेंस तो नेगेटिव नहीं हो सकती, डिस्टेंस तो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगी। तो यहाँ से x की वैल्यू 9 आ गई, यानी कि ये जो छोटा वाला साइड था यहाँ पे ये 9 सेंटीमीटर लंबा था।